तो गाइज़ यहाँ पे अगर आप सभी लोगों को मैसेंजर एप्लीकेशन में इस तरीके से जो है प्रॉब्लम आता है, यहाँ पे लिखा रहता है sorry we are having some issues, please try loading your message application. तो इस तरीके से जो है आपको प्रॉब्लम आती है। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो गाइज़ आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करनी है। फ़ोन में सेटिंग को ओपन करिए और यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेशन पे जाना है, मैनेज ऐप्स पे जाना है और दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लिखना है मैसेज मैसेंजर। जैसे ही आप मैसेंजर लिखेंगे यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से आ, मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको ये एप्लीकेशन आएगा तो उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद स्टोरेज पे जाइए और इसका डाटा क्लियर कर लीजिए। तो डाटा क्लियर करने के बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन परमिशन पे क्लिक करना है और सारे सारे परमिशन अलाउ कर लेनी है। परमिशंस अलाउ करने के बाद आपको जो है इस एप्लीकेशन को दोस्तों प्ले स्टोर में जाइए और प्ले स्टोर से आप उसको अपडेट कर लीजिए। प्ले स्टोर से जो है मैसेंजर एप्लीकेशन को अपडेट करिए, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और क्लियर कैचेज ज़रूर करिएगा। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।